प्रदेश के सबसे बड़े विश्वविद्यालय राजस्थान विश्वविद्यालय के छात्र संघ चुनाव में इस बार भी पुराना ट्रेंड बरकरार रहा। विश्वविद्यालय में छात्र संघ चुनाव में इस बार भी निर्दलीय प्रत्याशी ने अपना परचम लहराया है। छात्र संघ चुनाव में निर्दलीय उम्मीदवार Nirmal Choudhary ने जीत दर्ज की है। Nirmal Choudhary ने nsui से बागी उम्मीदवार मंत्री मुरारी लाल मीणा की बेटी निहारिका जोरवाल को एक हज़ार चार सौ पैंसठ वोट से हराया है। Nirmal Choudhary को कुल चार हज़ार तियालीस वोट और निहारिका जोरवाल को दो हज़ार पाँच सौ अठहत्तर वोट मिले हैं। तीसरे नंबर पर nsui की रितु बराला रही हैं। रितु को दो हज़ार दस वोट मिले हैं, जबकि चौथे नंबर पर रहे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के नरेंद्र यादव को नौ सौ अट्ठासी वोट मिले हैं। वहीं महासचिव पद पर एबीवीपी के अरविंद जाजड़ा ने जीत दर्ज की है। निहारिका जोरवाल के समर्थकों ने सोशल मीडिया पर लिखा, हम हार गए हैं, साथ देने वालों का धन्यवाद। वहीं विधायक मुकेश भाकर ने सोशल मीडिया पर विक्ट्री साइन प्रदर्शित करते हुए लिखा है, राजस्थान विश्वविद्यालय के छात्र संघ चुनाव के नतीजे इतिहास के पन्नों में लंबे समय तक इसलिए याद किए जाएंगे। इन चुनावों में जीतने वाला चेहरा भले ही Nirmal Choudhary हो, लेकिन जिताने वाले कांग्रेस विधायक एवं nsui और यूथ कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष मुकेश भाकर हैं। नतीजे ऐसा बता रहे हैं मानो मूल कांग्रेस के छात्र संगठन nsui का समर्थन कर रहे मंत्री विधायकों पर अकेले कांग्रेस विधायक मुकेश भाकर भारी पड़े, जिन्होंने पर्दे के पीछे रहकर Nirmal Choudhary को राजस्थान विश्वविद्यालय का अध्यक्ष बना दिया। इतना ही नहीं, मुकेश भाकर को इस चुनाव में अपने ही सहयोगी और पायलट कैंप से आने वाले मंत्री मुरारी लाल मीणा की बेटी निहारिका जोरवाल को भी हराना पड़ा। मतलब साफ है कि अगर निहारिका इन चुनावों में कैंडिडेट नहीं होती तो शायद nsui को इतने बुरे नतीजे नहीं झेलने पड़ते। न चाहते हुए भी निहारिका ने Nirmal Choudhary की बड़ी मदद कर दी। आपको बता दें कि Nirmal Choudhary की जीत से आधा घंटा पहले ही मुकेश भाकर ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर तेरह सौ वोटों से जीत का दावा कर दिया था। Rahul Bhardwaj, DB news, Jaipur.